Hey friends, welcome to Toppers Work. आज हम देखने वाले हैं BA geography honours third semester का क्वेश्चन पेपर, जिसके सब्जेक्ट का नाम है environmental geography. So let's begin. Question number first में आपको डिफाइन करना है कि Environmental Geography क्या है एंड इसके क्या क्या स्कोप है, यानी कि पर्यावरण भूगोल को आपको परिभाषित करना है और इस क्षेत्र में आपके क्या क्या स्कोप हैं आपको इसकी भी व्याख्या करनी है। और मैं आया हुआ है दोस्तों, आपको बताना है कि इन्वायरमेंट क्या है और आपको डिस्क्राइब करना है Environmental Geography को बाय हाईलाइटिंग इट्स इम्पोर्टेंस, यानी कि पर्यावरण भूगोल का आपको वर्णन करते हुए उसका जो महत्व है दोस्तों उस पर भी प्रकाश डालना है। नेक्स्ट देखते हैं, describe the concept of human adaptation in detail. मानव अनुकूलन की संकल्पना का आपको विस्तार से वर्णन करना है। ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ह्यूमन अडेप्टेशन पे क्वेश्चन जरूर से ज़रूर बनते हैं, तो ये आप अच्छे से पढ़ के जाना। और में जो आया हुआ है वो है discuss the major cultural changes of environmental revolution. पर्यावरणीय क्रांति के प्रमुख सांस्कृतिक बदलाव का आपको व्याख्या करने को यहाँ पर कहा गया है। क्वेश्चन हम देख रहे हैं दोस्तों और में आया हुआ है, इसका मतलब होता है कि कोई भी एक अटेम्प्ट करे। नेक्स्ट देखते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में आपको बताना है कि इकोसिस्टम क्या है एंड आपको इसका स्ट्रक्चर को भी डिटेल में बताना है, यानी कि पारितंत्र को आपको पहले परिभाषित करना है और उसकी संरचना का विस्तार से वर्णन करना है। इस क्वेश्चन को भी दोस्तों स्टार मार्क कर लीजिए, ये क्वेश्चन आता ही आता है इकोसिस्टम पे। नेक्स्ट देखते हैं, discuss the concept of ecosystem service and ecological footprints. पारितंत्र सेवाओं और पारिस्थितिकीय पद चिन्ह की विवेचना कीजिए। ये क्वेश्चन भी दोस्तों बनता है, हमेशा ही बनता है और में है ना, इकोसिस्टम पे दोनों क्वेश्चन बनते हैं, तो इसे आप अच्छे से पढ़ के जाना, डेफिनेटली आते हैं ये एग्जाम में। एंड फ्रेंड्स, अगर आप और भी Previous Year Question Paper ढूंढ रहे हैं ज्योग्राफी के, तो वो सब आपको हमारे प्लेलिस्ट पर मिल जाएंगे। एंड कुछ वीडियोस के लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स या फिर चैनल के लास्ट में भी आपको प्रोवाइड करा दूंगी, पर आप प्लेलिस्ट को चेक करना ना भूलें क्योंकि आपको वहां पे बहुत सारे प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चन पेपर मिल जाएंगे। क्वेश्चन नंबर फोर देखते हैं, describe in detail the environmental problems of polar ecosystem. ध्रुवीय जो पारितंत्र की पर्यावरणीय समस्याओं का विस्तार करने को आपको यहाँ पे कहा गया है। ठीक है, जो पोलर इकोसिस्टम होता है उसमें है ना क्या क्या प्रॉब्लम्स है वो सारी चीज़ें आपको यहाँ पे बतानी है। और में जो क्वेश्चन है वो है discuss the environmental policy of India highlighting the need of environmental education. Bharat की पर्यावरणीय नीति का आपको विवरण देना है पहले, और आपको बताना है कि इंडिया में इसकी ज़रूरत क्यों है, है ना।
इन्वायरमेंटल एजुकेशन की ज़रूरत जो है वो बतानी है, उस पर प्रकाश डालना है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है दोस्तों, आपको नोट्स लिखने हैं, आपको कुछ टॉपिक्स दिया हुआ है, तो देखते हैं। पहला है इकोलॉजिकल इम्बैलेंसेस, इसको स्टार मार्क कर लीजिए, ये मोस्ट ऑफ द टाइम आपका शॉर्ट नोट में आता है। बी है आपका water conservation method by Tarun Bhagat Singh. Tarun Bhagat Singh के द्वारा जो आपको जल संरक्षण आंदोलन है उस पर शॉर्ट नोट, या तो आप ये दोनों लिख लो या फिर आप चिपको मूवमेंट पे लिख सकते हो, है ना। ये भी क्वेश्चन दोस्तों most of the time short note में आते हैं, तो चिपको मूवमेंट पे आप ज़रूर पढ़ के जाना, है ना, चिपको आंदोलन। एंड सेकंड है बायोडाइवर्सिटी लॉस यानी जैव विविधता ह्रास। फ्रेंड्स, तो ये था हमारा आज का video. I hope you like it. So see you soon in the next video with a new question paper analysis. Thank you.